तो यही इसकी नकारात्मकता और यही इसकी पॉजिटिविटी है कि आपको कुछ भी ना दिखे तो भी आप लोग जो हैं बड़े शिद्दत से काम कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो दैट इज सेटिस्फेक्शन, ठीक है ना। चलो खैर शुरू करते हैं भाई। हम लोग जो हैं इसकी बात कर रहे थे कि भाई एक लेमीज थ्योरम है, अगर तीन फोर्स अगर एक पॉइंट पे काम कर रहे हैं और इक्विलिब्रियम में हैं ऑलरेडी, तो then the forces are proportional to the sine of the angle between other two, ठीक है। यानी P अपॉन P फोर्स ये है तो साइन ऑफ द एंगल यानी जो अल्फा एंगल है वो बाकी दो के बीच में है, तो then P sine alpha, Q sine beta and R sine gamma, ठीक है। ये थ्योरम हमारी है। तो अब देखिए हमारे पास ये क्वेश्चन आया, कहता है कि three common forces acting on a particle are in equilibrium, the angle between the first and the second is 60 degree. पहला ये है और ये दूसरा है, इन दोनों के बीच में 60 डिग्री है। Between the second and the third is 150 degree, this and this is 150 degree. अब देखो क्योंकि ये सारे के सारे कोप्लेनर हैं तो टोटल एंगल जो है वो 360 मिलेगा, तो 360 है तो आपका इसमें से 60 ये गया और 150 ये गया, तो ये कुल मिला के आपका 150 10 0 तो 150 बच गया, तो आपका जो है ये एंगल इतना। अब कहता क्या है, find the ratio of the magnitude of the force, जिनकी मैग्नीट्यूड की रेशो क्या है, यानी हमें ये बताना है P is to Q is to R क्या है। तो हम निकालते हैं एक बार। तो देखिए P वही लेमीज थ्योरम लगा दी कि इक्विलिब्रियम में है ही, P फोर्स है तो P sine of the angle between other two, Q sine of the angle between other two, R sine of the angle between other two. इसमें थोड़ी गड़बड़ ये है कि ये, ये P हो गया, P अपॉन साइन 150 ठीक है, Q अपॉन साइन 150 ठीक है, और R अपॉन साइन 60 आएगा, लेकिन वो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि 60 जो है वो sine sixty degree is same as sine your, हाँ ठीक है, sine 60 is equal to under root three by two, तो सो ये 60 डिग्री आएगा और इस वजह से यहाँ पे ये बनेगा, ये गलती है इसके अंदर, तो ये under root three by two है, तो so its value is under root three by two, so one by two, one by two, one by two, तो इस तरह से जो है आपका ये हो जाएगा। प्रिशु बेटा मैं क्लास ले रहा हूँ, आप नीचे जाइए। तो 160 जो है ना इस तरह से ये, ये आप लोग जो है थोड़ा करेक्शन कर लेना, ये चीज़ आपकी इसमें ये रहेगी। बाद में कुछ नहीं, P is to Q upon R ये सेम है, रेशो क्या आ गई one is to one is to under root three. What it means, इस रेशो का क्या मतलब बना भाई, one is to one is to under root three, क्या मतलब है इसका? हम्म,
डायरेक्शन में वन वाई में टू वन है जेड में रूट
नहीं, वो तो सही बात है। इसका अगर कोई पूछे वैसी तो क्या बताओगे उसको? हम्म?
इनका मैग्नीट्यूड इस रेशो में है सर।
हम्म हम्म हम्म।
डायरेक्शन में direction में वन लग रहा है सर फोर्स
X by Z
हम्म हम्म हम्म
और वाई में वन और जेड में रूट थ्री लग रहा है।
हाँ यानी किसी भी एक जगह को वैल्यू वन का हो गई, इसकी वैल्यू अगर वन कर दिया आपने तो फिर ये वन होगा, ये अंडर रूट थ्री होगा। ये टू कर दिया तो ये टू होगा, ये टू अंडर रूट थ्री होगा। मतलब इस तरह से रहेगा प्रोपोर्शनली। चलो ठीक है, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। Find the greatest weight which can be supported by two light strings. अब एक होता है action and reaction equal and opposite. अब जैसे मान लिया आपने कोई रस्सी है, उसके नीचे कोई वेट हैंग किया, ठीक है भाई, ये लटक रहा है। याद रखिए, if there is any you can say net force, भाई नॉन जीरो नेट फोर्स अगर मौजूद होगा ना, तो then there will be definitely a motion. भाई मान लो आप धक्का लगा रहे किसी गाड़ी को, उसके फ्रिक्शन और वगैरह को मिलाने के बाद आपका फोर्स बचा हुआ है, तो फिर गाड़ी जो है वो क्या करेगी, आगे की तरफ जरूर चलेगी। तो इसीलिए आप अगर किसी पे वेट को यूँ हैंग कर देते हैं तो फिर, और ये रुकी हुई चीज यूँ की तो इसका मतलब कोई फोर्स तो है जो इसको कैंसिल कर रहा है। That is the your action and reaction equal and opposite. In case of the strings for that weight, weight हम लोग जो है जनरली हम लोग मिस नॉर्मर इस्तेमाल करते हैं, जो हम जो ये दुकान पे अपने आप को तोलते हैं ना, that is mass, तो so that is not weight. तो वेट जो है, weight is a force that you can say M G, whatever the number M G, M means mass into G, that is a force. अब क्योंकि रुकी हुई है तो इतना ही फोर्स ऊपर लगा हुआ है, ठीक है। In case of strings this will be called as a tension, ठीक है। और टेंशन जो है अगर यूनिफॉर्म है सारी स्ट्रिंग तो सब जगह एक जैसी लगेगी। अगर कहीं पे गांठ पड़ी हुई है तो अलग-अलग पोर्शन में अलग-अलग नजर आएगी। जैसे मान लिया अगर आप, आपने कोई स्ट्रिंग थी ये और इसमें कोई रिंग डाल दी इस तरह से, तो रस्सी में कोई दिक्कत नहीं है, तो फिर दोनों तरफ सेम मिलेगी। लेकिन अगर यहाँ पे कोई गांठ या इस तरह की कोई बंधा तो फिर दोनों पोर्शन में अलग-अलग मिलेगी। और गलती से आप अलग-अलग ले भी लेते हो ना तो टेंशन की जरूरत नहीं है, लास्ट में अपने आप सेम आ जाएगी। अगर वो डिफरेंट होगी भी सिचुएशन के हिसाब से तो इसका मतलब हम लोगों ने कुछ गलत जो है चीजें चुन ली हैं। तो चलो कोई नहीं, हमारे पास जो है ग्रेटेस्ट वेट हम कितना हैंग कर सकते हैं, दो स्ट्रिंग हमारे पास मौजूद हैं, ठीक है। एक स्ट्रिंग ये है, ठीक, एक ये, जैसे मान लिया आपने क्या लिखा हुआ देखो जरा पढ़ेंगे, स्ट्रिंग मेकिंग एंगल कितना कितना एंगल है भाई, 60 degree and 45 degree with the vertical. दो स्ट्रिंग है, एक मान लिया इधर है एक आपकी इधर है, ठीक है। जो ज़्यादा एंगल बनाएगी वो नज़दीक होगी एक तरह से, 60 और ये 45 आपका ये एंगल हो गया वर्टिकल के साथ, ये 60 बना ये। तो अब ये हैंग्ड है, तो अब मैं इसको छत या कुछ तो बनाऊँगा नहीं एक तरीके से, और एक वेट आपने हैंग कर दिया है इसके अंदर, जस्ट टू से, मान ले कोई भी वेट है, पी वेट है मान लेते हैं, जैसे आपकी इसमें किया गया है। तो अब जरा देखो, अब हमें ये बताना, अब कहता क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा वेट कितना लटकाया जा सकता है कि भाई आपका ये स्ट्रिंग ब्रेक ना हो। W, it being known that either string, अब हमें पता है कि कौन सी भी स्ट्रिंग जो है ना, अगर उसके अंदर टेंशन, जैसे एक स्ट्रिंग ये है, एक स्ट्रिंग ये है, इसकी मान लिया टेंशन टी वन है क्योंकि यहाँ पे बंधा हुआ है ये। A greatest weight which can be supported by two light strings making an angle this, ये टी वन टेंशन होगी इसके अंदर, ठीक है। तो अब ये पी वेट है मान लेते हैं, तो अब क्योंकि एक, एक बार तो रुके हुए हैं और जैसे जैसे पी वेट को बढ़ाएँगे तो स्ट्रिंग्स के अंदर टेंशन बढ़ती जाएगी। तो कौन सी स्ट्रिंग सबसे पहले टूटेगी?
T two sir.
भाई दो टेंशन है, इसके अंदर भी टेंशन है, इसके भी टेंशन है, तो जैसे जैसे वेट बढ़ाते जाओगे ना तो टेंशन बढ़ती जाएगी, और जिसकी भी टेंशन सबसे पहले डब्ल्यू के जी बन जाएगी वही स्ट्रिंग टूट जाएगी। अब हमें ये देखना है कि यहाँ पे वेट लटकाते वक्त पी के प्रोपोर्शनली, यानी पी को बढ़ाएँ तो ज़्यादा बड़ी टेंशन कौन सी है, टी वन है कि टी टू है। अगर टी वन बड़ी टेंशन आती है, यानी वैल्यू के हिसाब से देखेंगे, तो फिर टी वन को हमें डब्ल्यू के जी वेट रखना है, क्योंकि जैसे जैसे पी को बढ़ाते जाएँगे टेंशन बढ़ती जाएँगी, तो जो जल्दी ग्रोथ करेगा तो जल्दी डब्ल्यू के जी बनेगा, और डब्ल्यू के जी बनते ही जल्दी टूट जाएगा। तो इसलिए हमने जो बड़ी वो है उसी को हमने सबसे पहले वो करना है। तो देखो चलो टी वन टी टू ये वर्टिकल के साथ एंगल बनाते हैं, तो ये एंगल हो गया 135 डिग्री और ये एंगल बन गया 120 degree. Now this as these are in equilibrium, तो सो हम लोग जो है इसके ऊपर ये लगा देते हैं। तो ये कितना हो गया, ये अगर मैं इसको देखूँ तो टी वन, टी वन ये है, इसके सामने वाला एंगल ये है साइन 135 डिग्री, टी टू ये है, इसके सामने वाला एंगल है 120 डिग्री, और आपका पी है जो भी हमने वेट लटकाया हुआ है वो है साइन 60 ये और 40 ये, तो 105 डिग्री। सिंप्लीफाई किया और दोनों की वैल्यू पी में निकाली, तो टी वन आ गया आपका P sine 75 degree into में साइन 45 डिग्री। टी टू आ गया P sine 75 degree into में साइन 60 डिग्री। तो इन दोनों में से बड़ी कौन सी है? क्योंकि आपका जो साइन है that is an increasing function of two pi by two, यानी 90 तक तो ये बढ़ेगा, तो 45 पे कम वैल्यू होगी, 60 पे ज़्यादा वैल्यू होगी। तो सो this is greater, तो so it implies T two is greater. तो जैसे ही हम पी को बढ़ाते जाएँगे तो T two will achieve W K G first पहले बनेगा। तो इसलिए हम ये देखना चाहते हैं कि कितने ज़्यादा से ज़्यादा वेट हैंग किया जा सकता है, तो हम टी टू की वैल्यू जो है वो डब्लू कर देंगे, तो वहाँ से जो पी की वैल्यू आएगी, यानी इसको डब्लू कर दिया तो यहाँ से जो पी की वैल्यू आएगी whatever the value is that will be the maximum weight के that can be hanged. ये कोई बात नहीं, तो आपका ट्रिग्नोमेट्री लगा रखी है, इसमें कोई खास बात नहीं है। तो आपको इसमें कोई बात दिक्कत आई हो तो बताओ। हाँ भाई, if you are able to understand the problem physically then no problem at all. तो हमारे पास तीन फोर्स हैं,
एक्सप्लेन करना सर दोबारा।
मैं बता रहा हूँ कि दो रस्सियाँ हैं, वो एक जगह बांधी हुई हैं एक तरह से, जैसे आपके ये, और दोनों में क्योंकि ये इन पे वेट बता हैंग किया हुआ है यहाँ पे बाँध के यूँ नीचे की तरफ, तो एक टेंशन ये टी वन है, ये टी टू है, ठीक है। और ये उसने बताया है कि एक 45 डिग्री बनाता है, एक 60 डिग्री बनाता है, what ever ये एंगल्स आ गए अपने। अब हमें टी वन टी टू की वैल्यू भी निकल गई लेमी थ्योरम से। The problem is this, इसके बाद यहाँ पे से स्टार्ट होती है कि कहता है कि भाई कोई भी जो टेंशन है, कोई भी रस्सी, वो कितनी बियर कर सकती है, डब्लू टेंशन बियर कर सकती है। तो डब्लू का मतलब यहाँ वेट से नहीं है, W is a value of the force here. तो आपको ये बताना है कि कितनी पी की मैक्सिमम वैल्यू हो सकती है। तो अब जैसे जैसे पी को बढ़ाते हैं, जैसे ये, अ, अगर आप कोई भी पी की वैल्यू रखोगे तो टी वन की वैल्यू भी बढ़ेगी, टी टू की वैल्यू भी बढ़ेगी, लेकिन कोई भी पी की वैल्यू रखते हो तो ये चीज़ जो है ये ज़्यादा बड़ा नंबर है, ये छोटा नंबर है। जैसे मान लो पी की वैल्यू सेवन होगी और ये नंबर जस्ट टू से, ये मान लिया कोई भी नंबर है, ये मान लिया, अ, टू है, जस्ट टू से आल दो टू नहीं आएगा ये, और दूसरा नंबर है थ्री, यानी ये नंबर, तो अब ये तो बना फोर्टीन, ये बना ट्वेंटी वन, तो इसका मतलब ये ज़्यादा बनेगा सेम पी की वैल्यू के लिए। तो जैसे जैसे पी बढ़ेगा तो टेंशन दोनों की वैल्यू तो बढ़ेंगी, लेकिन उन वैल्यूज में से भी टी टू की वैल्यू ज़्यादा होगी।
अब टी टू की वैल्यू ज़्यादा होगी तो इसका मतलब जो टी टू जिस रस्सी के अंदर टी टू टेंशन है वो उसकी टेंशन जल्दी डब्ल्यू के जी बन सकती है। तो इसलिए पी को जैसे जैसे बढ़ाएँगे, ठीक है ना, जैसे मान लिया एक तो दो के पहाड़े के हिसाब से चले और एक तीन की काउंटिंग में चले, तो तीन का डबल करेंगे तो छः हो जाएगा दो दूसरी बार में ही, जबकि टू का तीन बार गुणा करोगे तब जाके छः होगा। तो इसलिए अगर हमने ये कहना है कि जैसे ही छः अचीव जो भी कर लेगा वही जीत जाएगा, तो थ्री के मल्टीपल वाला जीतेगा। तो इसका मतलब ये वाला जो है टी टू जो है वो जल्दी डब्ल्यू के जी टेंशन अचीव कर लेगा, और डब्ल्यू के जी टेंशन के बाद तो रस्सी टूट ही जाती है, टूट जाती है तो सिस्टम खत्म। जो ये हम ये चित्र बना रहे हैं चित्र ही नहीं बनेगा एक तरह से, पिक्चर का कोई मतलब ही नहीं है। तो सो एट this moment क्या पी की वैल्यू है वो हमें निकालनी है, तो वो वैल्यू हमने इससे निकाल ली, ठीक है। I hope you have understand it. अब देखिए आगे क्या है, थ्री फोर्सेज हैं P Q R acting at a point O are in equilibrium and the angle between P and Q is double the angle between P and R. Show that, ये देखो इसमें क्या दिख रहा है भाई, पी क्यू और आर को मिला के इक्वेशन बनाई हुई है, और उन दोनों के बीच में एंगल, सबके बीच में एंगल का जिक्र तो कर रखा है, लेकिन इस एक्सप्रेशन में एंगल कहीं भी नहीं है। तो इसलिए हम एक्चुअली करेंगे क्या कि हम इसे एंगल को हटा देंगे यहाँ से। तो, तो आपके तीन फोर्स हैं पी क्यू आर। तो अब जरा देखो पी मान लीजिए एंगल अल्फा है, तो क्या कहता है the angle between P and Q, P और क्यू ये है, मान लीजिए ये एंगल अल्फा है, तो then angle between P and R this is two alpha. तो फिर बचा हुआ क्या बन गया 360 डिग्री माइनस थ्री अल्फा। तो अब हम क्या करेंगे, लेमी थ्योरम लगा देते हैं, P upon sine three alpha, क्योंकि sine 360 minus three alpha तो वही अल्फा आ जाएगा, three Q upon sine two alpha, R upon sine alpha. तो बेसिकली अब हम इसको इस तरह से करना है कि अल्फा ना नजर आए, तो हम क्या करेंगे, इनमें से दो दो एक्सप्रेशन ले लेंगे। इसे देखो कुछ नहीं कर रखा, अभी ट्रिग्नोमेट्री का काम है, इसका काम तो खत्म हो चुका है, तो इसलिए इसने ये लगाया sine 360 minus three alpha that will be minus three alpha, ठीक है, ये माइनस थ्री अल्फा, राइट। तो अब जरा देखिए, अब आप के ये बन जाएँगे। अब काम कुछ नहीं है, फर्स्ट और सेकंड से कोस की वैल्यू ये आएगी, और फर्स्ट और थर्ड ले लिया, उसमें कोस की वैल्यू उठा के ये रख दी, एक एक्सप्रेशन बन जाएगी, that will be the expression between P Q and R, that will be the your answer. तो इसमें यहाँ पे जो है ना कोई, अब इसके बाद जो है कोई वो नहीं बची भाई, आप कहें कि इसमें क्या आपकी स्टैटिक्स का रोल खत्म है। Statics is only responsible up to this picture. जो ये आपकी पिक्चर बनी हुई ना, यहीं तक आपकी फिजिक्स या can you can say ये इसी के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इसके बाद तो मैथमेटिकल यानी अर्थमेटिक्स शुरू हो जाता है। तो इसलिए किसी को लग रहा है कि मुझे ये नहीं आता, तो इसका मतलब आपका अर्थमेटिक कमजोर है, नहीं कि स्टैटिक्स। तो I hope आप लोग जो इसको कर लेंगे। और इससे पहले आपको क्वेश्चन देखते ही समझ में आ जाना चाहिए कि करना क्या है। तो पहले तो क्योंकि इक्विलिब्रियम है, तीन फोर्स हैं, तो कहीं ना कहीं लेमिज थ्योरम लगेगी, that will be the case of statics. इसके बाद एक्सप्रेशन को देखने से पता लगता है कि इसमें जो ये एंगल एंगल कर रहा है ना, उसका तो जिक्र ही नहीं है। तो इसलिए हमें क्या करना होगा, दो एक्सप्रेशन का यूज करके, उन दोनों का यूज करके कहीं ना कहीं अल्फा को, या जो एंगल अल्फा की मानने की बजाय कोई ए या थीटा मान लेता उसको हटाना है। Now see next question, A B and A C are two strings. भाई देखो, अगर आप मान लिया उसमें पड़े रहोगे ना कि क्या होगा क्या नहीं, बस स्टैटिक्स का तो छोटा सा काम है पिक्चर बनाना। उसके बाद जो है सारा काम जो है कोई ना कोई टेंथ का ही है, उसके अलावा ऊँचा कोई इसमें वो नहीं है कि कोई हम सोचें। पेग का मतलब होता है खूंटी, जैसे आप पी जी पेग जो आपका ये होता है ना, जैसे आपने कोई खूंटी जैसे कपड़े टांगते रहते हैं या कुछ भी इस तरह का। तो अब चलो आगे बढ़ते हैं इसमें। A B and A C are two strings nine metre and twelve metre long, attach to pegs B and C at horizontal distance 15 metre apart. भाई दो हैं, एक बी पे है एक सी पे है। आपका जो भी ये एक तरह से मैं कहूँ दोनों है, अ, मैं एक बार ऊपर ही बना देता हूँ, दिख जाएगा, स्टेटमेंट्स को पढ़ते रहेंगे साथ साथ। ये देखो भाई, दो अपने पास वो हैं, क्या बोलते हैं भाई, दो हैं बी और सी, इक्वल हॉरिजॉन्टली इक्वल हैं, और इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है पेग्स के बीच में वो कितनी है, 15 मीटर। एक 9 मीटर लॉन्ग है, एक आपकी 12 मीटर लॉन्ग है, ठीक है। ये 9, ये 12। अगर मैं, और यहाँ पे क्या है, A B and A C are two string long attached horizontal equal 15। Find the tension in the strings when a weight of 10 KG, एक 10 केजी वेट नीचे की तरफ है, अगर फोर्स की इकाई वैसे तो न्यूटन होती है, अगर आपने न्यूटन बनानी भी है तो आपको एम जी यानी जी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा अगर 9.8 से। तो चलो मैं आगे बढ़ता हूँ इसमें। टेन के जी, ये आपका नाइन हुआ, ये ट्वेल्व हुआ, तो एक टेंशन इधर हो गई टी वन, एक टेंशन इधर हो गई टी टू। ठीक है जी। पहले तो मैं एक बात बात कर लेता हूँ इसमें, ये ट्वेल्व का स्क्वायर प्लस नाइन का स्क्वायर, बारह बारह एक सौ चौवालीस प्लस इक्यासी, ठीक है ना, आठ चार एक पाँच, आठ चार बारह और एक एक दो, दो सौ पच्चीस, और इसका अंडर रूट करोगे तो that will be your fifteen. तो सो this triangle यानी A B C itself is a, कैसी है ये एक, कैसी ट्रायंगल है भाई?
Right angle triangle.
Right angle triangle, good. और जो आपका हाइपोटेन्यूज होता है उसके सामने वाला 90 डिग्री, यानी this angle is 90 degree. Okay, now see, अब मुझे क्या करना है कि मुझे इन टेंशन्स की वैल्यू निकालनी। चलो थ्योरम निकल जाएगी कैसे, you will apply Lami's theorem in it, on it. क्या होगा वो, T one upon sine of the angle. Angle कौन सा, एंगल बिटवीन सी और ये जो है, मान लीजिए इसको डी कह देता हूँ, टेन के जी वेट यहाँ लटका हुआ है, तो एंगल और ये ओ है, C O D, T two upon angle B O D और ten upon angle sine of the angle हो जाएगा यहाँ पे। साइन ऑफ द एंगल कितना होगा बच्चों, ये आपका बी ओ सी,
90 सर।
हाँ 90 डिग्री, गुड, ठीक है ना, साइन 90। <coughs> तो अब टी वन टी टू की वैल्यू निकल जाएगी। देखो टी वन हो जाएगा टेन, साइन नाइन्टी वन हो गया, तो T one is equal to ten into sine of the angle C O D, T two is equal to ten sine of the angle B O D, ठीक है। अब ना तो हमें साइन ऑफ दिस एंगल पता ना ये पता, अब ये काम तो किसका है, ट्रिग्नोमेट्री का है, वो निकालना पड़ेगा। Let's see, अब क्योंकि वर्टिकली डाउनवर्ड है तो इसलिए यूँ जाके यूँ पहुँच गया। If this angle is theta and this angle, then it will be 90 minus theta. Now see, if this is theta and this is 90, तो 180 टोटल होता है, में से 90 ये गया और थीटा ये गया, तो what will be the angle, 90 minus theta, ठीक है जी। और ये क्या है, साइन 90 माइनस थीटा, तो ये this will be your theta, ठीक है। तो अब एक बार के लिए इसको भूल जाओ सारे को। You have a triangle, बी ए सी, मैंने ओ गलती से लिख दिया, this is a, ओ की जगह ए समझिएगा बच्चों, ए ए ए। तो हमारे पास बी ए सी एक ट्रायंगल है जिसका ये एंगल तो है थीटा और ये है 90 माइनस थीटा। अब मुझे साइन ऑफ this angle चाहिए, कौन से की, ये अगर थीटा है, ये 90 माइनस थीटा है, तो this is 180 plus theta and this is 180 minus theta. तो so T one is equal to ten sine, अगर आप लोग काम करोगे तो इसमें एक मिनट लगेगी आपको तो क्वेश्चन करने में। टी वन ये है ही, T one is equal to upon sine one eighty plus theta यहाँ पे आ जाएगा, तो यानी माइनस साइन थीटा और ये टेन साइन, ये इसके सामने वाला टी टू के सामने वाला sine one eighty minus theta, ये साइन थीटा आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमें साइन थीटा की वैल्यू चाहिए बेसिकली, तो यहाँ पे देखो इस ट्रायंगल में ये कितना था 9, ये कितना है 12, ये कितना है 15, तो sine theta is equal to क्या होगा, थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर 9 और इसके एंगल इसके सामने वाला हाइपोटेन्यूज 15, तो साइन थीटा की वैल्यू nine by fifteen main triangle से निकाल ली जो शुरू में बनी थी, और इस तरीके से आपका साइन की वैल्यू निकल जाएगी और आप लोग जो है अपनी इसके अंदर रख दोगे। समझ में आई बात भाई? Have you got the things?
Yes sir.
तो कहने का मतलब ये है स्टूडेंट्स कि आप लोग जो है ना, मैं ज़्यादा साइंस में नहीं जा रहा क्योंकि आप, मैं मान रहा हूँ कि जितने भी बच्चे जो हैं इसमें जुड़े हुए हैं वो सारे जो है कहीं ना कहीं थोड़ी फिजिक्स की बैकग्राउंड है उनकी, और किसी को प्रॉब्लम है तो आप पूछ सकते हैं। तो देखिए, तो कहीं ना कहीं आप जितने भी क्वेश्चन देखेंगे ना सारे स्टैटिक्स में, स्टैटिक्स में या डायनेमिक्स में, all the things are very related to general arithmetic. तो इसलिए आपको बिल्कुल भी ये लेने की जरूरत नहीं है कि हमें साइंस आती है। और इसमें मैं आपको बताऊं बच्चों, आर्ट्स वाले बच्चों के ज़्यादा नंबर आते हैं। आर्ट्स वाले बच्चों के ज़्यादा नंबर इसलिए आते हैं क्योंकि थोड़ी फिगर ही देखनी होती है, वो उनको याद हो जाती है, और याद होने के बाद क्या है, बार बार क्वेश्चन करोगे सेम क्वेश्चन आते हैं, तो पर बाद में तो कैलकुलेशन ही है, जिसने मेहनत करके कैलकुलेशन कर रखी है उसको आ जाएगा, यानी ट्रिग्नोमेट्री का ही खेल है। चलो आगे बढ़ते हैं। खैर अब आगे बढ़ते हैं। A weight of 26 newton, newton is a unit of force, is suspended by two elastic inelastic strings. Means अगर आप इन इलास्टिक का मतलब होता है कि अगर आप उसको खींचा जा सकता है, सीधी सी बात ये है। ऑफ लेंथ 5 मीटर, और उनकी लेंथ जो है ना चेंज नहीं होती। इन इलास्टिक का मतलब ये है इनकी लेंथ के अंदर नो चेंज in length when an object is hanged. कोई सब्जेक्ट है होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, चलो ठीक है। दो इलास्टिक स्ट्रिंग है, एक की पाँच मीटर लेंथ है, एक की बारह है, from two points at same level and fourteen metre apart. बस सेम चीज होगी, पाँच बारह और ये चौदह, तो बारह बारह एक सौ चौवालीस प्लस पंजू पंजू पच्चीस, तो वन सिक्सटी नाइन हुआ, का रूट किया तो थर्टीन, तो so this is not a right angle triangle. ये क्या नहीं है बच्चों, एक है राइट एंगल ट्रायंगल नहीं है, जबकि पिछले वाले केस में इसने ये राइट एंगल ट्रायंगल बना रखी थी। तो इसलिए आप थोड़ा इस बात को ध्यान रखिए, कहीं दिमाग में वैसे ही चल पड़ो कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है, लेकिन हम इसका कहीं ना कहीं इस्तेमाल तो करेंगे करेंगे। तो इसलिए हम ये नहीं कह सकते अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल नहीं है तो ये नहीं कह सकते कि इनमें से कोई एक नाइन्टी भी है। जैसे पिछले में तो हमने इसको नाइन्टी कह लिया था, क्यों? क्योंकि ये राइट एंगल ट्रायंगल थी और जो बड़ी लेंथ होती है वो हाइपोटेन्यूज और उसके सामने वाली जो है आपकी ये बन गई थी। तो ऐसा कुछ हुआ नहीं। तो हम आगे बढ़ते हैं, देखो क्या होगा। They are fourteen metre apart, five metre, twelve metre, ये आपकी चीज़ें हुई हैं। अब इसमें देखिए, अ, हमने एक बार के लिए this angle is theta and this is phi, ये इसलिए करना पड़ा क्योंकि हमारी राइट एंगल ट्रायंगल नहीं है और इनमें से एक को थीटा कहा तो दूसरे को नाइन्टी माइनस थीटा मैं नहीं कह सकता। अब शुरू करते हैं, पूछा क्या इसने, find the tensions in the strings. तो so you have to find the value of T one and T two. Now if this angle is theta then this is one eighty minus theta, and this angle is phi then this is one eighty minus phi, and this angle is theta plus phi. तो so if you apply Lami's theorem on it and the outcome is this, and T1, the value of T1 and T2 is this. T1 is sin phi, T2 is sin theta, and this, तो T1 की वैल्यू इन दोनों से आ जाएगी और T2 की वैल्यू इन दोनों से आ जाएगी। लेकिन प्रॉब्लम रहेगी what is phi, what is theta, what is sin theta plus phi के अंदर इनकी वैल्यू क्या होगी। So let's move to the main, uh, अपना जो इसने जो बना रखा है। तो अब हम अगर ये जो एंगल्स आ गए, ठीक है, टी वन टी टू कुछ आए हुए, ये कोई टेंशन की जरूरत नहीं है, और इसने ए बी बना भी रखे हैं हमें, सिर्फ इसलिए ए बी में ले जाना पड़ेगा क्योंकि ये ट्रायंगल है ना, जैसे मैं एक कोस थीटा जो होता है, कोस मान लीजिए जैसे ये ए है, ये बी है, ये सी है, ए के सामने वाली ट्रायंगल का नाम ए, लेंथ ओ सॉरी साइड का नाम बी के सामने वाली का बी, सी के सामने वाली का सी। तो अब, अब यहाँ पे कोस का फार्मूला होता है cos A is equal to इसकी वैल्यू निकालनी है ना, तो इस दोनों साइड्स का square, B square C square minus सामने वाली साइड का square by two B C. Similarly cos B की वैल्यू निकालेंगे तो C square plus A square minus B square by two A C, और उसी तरह से कोस सी की वैल्यू निकालेंगे तो A square plus B square minus C square by two A B. अगर हमें साइड्स पता है तो। अब बात ये रहेगी कि ये थीटा तो इसका ट्रायंगल का कोई एंगल है नहीं, इसलिए हमें इस थीटा को चेंज करना पड़ेगा, the angles of the triangle जो ये जिसकी साइड पता है। तो कोस थीटा जो है ना, ये थीटा जो है, ये थीटा, तो ये क्योंकि ये वर्टिकली अपवर्ड जाता है तो this is 90, तो so this is 90 minus theta. तो ए की वैल्यू वो क्या है, 90 माइनस थीटा है। You can say theta की वैल्यू जो है वो क्या है, 90 minus A. Similarly if this is phi and this is 90, तो this will be, तो B angle is equal to 90 minus phi means phi is equal to 90 minus B. तो sine theta is equal to sine theta of this cos A, क्योंकि साइन ऑफ this, उसी तरह से sine of this sine cos beta, cos B cos B cos A B C की वैल्यू यहाँ से निकल जाएँगी और ये आपका काम हो जाएगा। क्या सा लगा भाई आपको इसमें क्या नजर आया खास? कोई खास स्टैटिस्टिक्स की बात नहीं है, सारी बात जो है आपको खुले तौर पे ये पता होनी चाहिए कि जब आप एक क्वेश्चन कर रहे हो तो उस क्वेश्चन के आंसर्स की रिक्वायरमेंट क्या है। जैसे ये वैल्यू आ गई हमने फाइव और इसको इसमें कन्वर्ट इसलिए किया। अब आप एक बात और ध्यान रखना स्टूडेंट्स, हाँ, कि तुम्हें कैसे ध्यान आएगा कि हमें आगे क्या यूज करना है। देखिए अब आप यहाँ पे आके रुक गए, यहाँ पे आपका काम आके रुक गए, यहाँ पे, यहाँ पे इस तक। अब हम आगे कैसे बढ़ेंगे, तो अब आप वापस क्वेश्चन पे जाओ भाई, क्वेश्चन पे देखो, क्वेश्चन पे, क्वेश्चन में लिखा हुआ है इस स्ट्रिंग की लेंथ ये है, इस स्ट्रिंग की लेंथ ये है, इस स्ट्रिंग की लेंथ ये है। तो ये लेंथ क्या आपने अभी तक इस्तेमाल कर ली? जो भी काम किया उसमें तो इस्तेमाल हुआ नहीं। तो स्ट्रिंग्स की लेंथ जो है they are working as the sides of a triangle. तो सो कहीं ना कहीं अब हमें ट्रिग्नोमेट्री के अंदर लेंथ्स का जिक्र हमने जो साइड की लेंथ है उनका जो जहाँ भी यूज होता है वो उसका करना है, और ये फार्मूले हैं ये, ठीक है। तो आपको थोड़ा दिमाग में काम करना चाहिए तो हो जाएगा ऐसे। I hope you have understood it. सुन पा रहे हैं बच्चों?
Yes sir.
समझ में आ गया?
जी सर।
आ गया सर।
वेरी गुड, हाँ तो भरनी पड़ेगी भाई, है ना। चलो आप ये सिक्स्थ खुद कर लेंगे, इसमें कोई खास बात नहीं है। सेवंथ के जो ऑर्थो सेंटर ये पढ़ोगे भाई एक बार, ये सेवंथ क्वेश्चन जो है असाइनमेंट है मेरी तरफ से, ठीक है। इसमें जब आप ऑर्थो सेंटर ये जो है ना पढ़ लोगे तो ये इनमें कोई खास चीज नजर नहीं आएगी आप लोगों को। क्या कहता है देखो, वह A B C is a triangle and forces P Q R acting at a point O along the line. भाई ए बी सी एक ट्रायंगल है, तीन फोर्स हैं जो मान लीजिए ये ए है, ये बी है, ये सी है, तीन फोर्स हैं आपके। एक मिनट भाई, ये क्या हुआ, चलो लेट्स सी। देखो तीन फोर्स हैं आपके, अ, वो एक ट्रायंगल ए बी सी है, वो पॉइंट आपका कहीं भी है, वो बाहर है कहीं भी है, एक बार के लिए हम अंदर ही ले रहे हैं। वो एक ओ के अलोंग, एक ओ बी के अलोंग, एक ओ सी के अलोंग काम कर रहा है। तो अब अगर ये ओ और इन सेंटर हो तो ये इक्वेशन बननी चाहिए, अगर ये ओ ऑर्थो सेंटर हो तो ये बनेगा, अगर ये सेंट्रोइड होगा तो ये बनेगा। तो यानी क्वेश्चन तो है यही, बस अब डिपेंड करेगा कि ये पॉइंट क्या है। In every question the things have been done. In centre है तो क्या होगा, इन सेंटर ये आप लोगों ने शायद ज्योमेट्री में पढ़े होंगे, तो आई होप आप लोग जो है इसको करेंगे। और ये एक्सरसाइज है इसकी, आप लोग करना चाहें तो करेंगे इसको, ठीक है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। कल मैं ये पॉलीगन लॉ वाला कराऊँगा बच्चों, आज के लिए इतना ही है क्योंकि ये भी एक इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज, और कल इसको मैं पढ़ा दूँगा सारी को। आप लोग जो है, if you have any question then you can ask. हाँ भाई।
No sir.